Hi guys welcome back to my channel Rimjhim Singh vlog. सुबह का टाइम हो रहा है और आप ये स्माइल देख लीजिए। ये जो व्लॉग है मैं सुबह से शुरू कर रही हूँ। जो लास्ट व्लॉग एंड किया था उसी के कंटिन्यूशन में है ये। तो मैंने सोचा क्यों ना ये व्लॉग सुबह की अच्छी स्माइल से शुरू किया जाए। तो अभी जस्ट ये सो कर उठ रही है। तो सो कर उठने के बाद इसका सबसे पहले काम होता है स्माइल करना। तो ये पहले स्माइल करेगी एंड तकरीबन twenty two twenty five minutes ये अच्छे से खेलेगी। ये देख सकते हो मैंने उसको अपना स्कार्फ दे दिया है। तो वो इस पर कम से कम दस से पंद्रह मिनट इसने इतने अच्छे से खेला है, उसे बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया है। सो, ये व्लॉग मैंने शुरू कर दिया है। एंड अभी ये ना कुछ कुछ नए नए फेसेस बनाने बना रही है। लाइक पाउट करना भी ये इसने सीख लिया है एंड टंग को बाहर निकालना सीख लिया है। तो मैं जस्ट वो रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रही थी बट वो नहीं हो पाया। एंड मैं जब भी सोचती हूँ कि रिकॉर्ड कर लूँ ये सारी मोमेंट्स तो फिर ऐसा लगता है कि let it be live enjoy करते हैं। तो बस अब मैं आ गई हूँ किचन में। ये जो व्लॉग है ये डायरेक्टली मैंने फिर शाम में शुरू किया है। एंड uh, मैंने चना भिगा दिया था, काला चना भिगा दिया था सुबह में ही, ताकि मैं इसकी ग्रेवी बनाऊंगी इवनिंग में। तो बस अब मैं उसी को सीटी लगा रही हूँ एंड साइड बाय साइड मैंने दूध भी रख दिया है बॉईल होने के लिए। uh, क्योंकि मैं हमारे यहाँ पे दूध जो है वो फ्रिज में नहीं रखते, हम बाहर ही रखते हैं। तो इवनिंग में हम एक बार अच्छे से उसको बॉईल लगा देते हैं ताकि वो फट ना जाए। एंड यहाँ पे जो काले चने हैं मैं उसको अच्छे से वॉश करके एंड इसमें एक बार चेक कर लूँगी कि इसमें कुछ कोई ख़राब तो चने नहीं है। एंड फिर साथ लगे हाथ में आटे लगा ले रही हूँ और आप लोग हॉल में देख सकते रहोगे, थोड़ा सा क्लिप आगे आपको देखने को मिलेगा कि मेरी बेटी को भी मैंने हॉल में रख दिया है नीचे ज़मीन पे, उसका बिस्तर लगा के। एंड साइड बाय साइड में यहाँ पे अपने आटे भी लगा ले रही हूँ, उसको देखती भी रहती हूँ। एंड मैं किचन से ही उसको आवाज़ देती हूँ ना, तो वो वहीं से देख के मुझे स्माइल करती है। अच्छा तो आज मैं आटा जो है ना कुछ इस तरीके से लगा रही हूँ, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। इससे क्या होता है ना, जो आपका रोटी है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है, वो खाने में भी थोड़ा सा मीठा का, मीठेपन का टेस्ट आता है। ऐसे तो मैं कभी जल्दी डालती नहीं हूँ, बट कभी कभी मैं डाल देती हूँ। एंड आपका आटा भी ना बहुत सॉफ्टली तैयार हो जाता है। एंड बस मैं फटाफट से यहाँ पे रोटियाँ बना लूँगी सबके लिए। सो गाइस अभी फ़िलहाल जो है ना मुंबई में लाइट की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। इवनिंग में मतलब एक डेढ़ घंटे के लिए लाइट चली जाती है, तो मैं खाना जो है वो जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी बनाने की कोशिश करती हूँ। वैसे तो मैं पहले ही मतलब लाइट नहीं भी जाती थी तो भी मैं जल्दी ही बनाती थी, बट अब तो और भी ऐसा लगता है कि बना के मैं एटलीस्ट रेस्ट ले लूँ। और बस ऐसा है, बताइएगा कि आप लोगों के घरों पे लाइट जा रही है या नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हॉल में मेरी बेटी खेल रही है एंड यहाँ पे मैं अपना प्लेटफॉर्म भी साइड बाय साइड क्लीन करते जा रही हूँ।
एंड यहाँ पे अब मैं मसाले की तैयारी कर रही हूँ, जो मुझे काले चने की सब्ज़ी बनानी है, उसके मसाले की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने आज काफ़ी सारा मसाला मैंने ढूंढ ढूंढ के कहीं कहीं से निकाल निकाल के मैंने डाला है, क्योंकि आज मेरे पास थोड़ा सा टाइम भी था कि अच्छे से मैं सब्ज़ी को बनाऊँ। तो अगर नॉर्मल तरीके से होता है तो फिर कैसे मैं जो भी सामान आगे दिखता है मैं उसी में मसाले तैयार कर लेती हूँ। बट आज मेरे पास टाइम है तो मुझे जो जो समझ में आ रहा था उस सारे मसाले मैं ढूंढ ढूंढ के निकाल के उसमें आज पीस लूँगी। तो यहाँ पे अभी मैं फ़िलहाल तो कांदा और लहसुन यही तैयार कर रही हूँ। मैं यहाँ पे कोई भी रेसिपी शूट नहीं कर रही हूँ, आप लोग को जस्ट ये नॉर्मल व्लॉग आप लोगों के साथ में पेश कर रही हूँ। आपको कोई भी रेसिपी जाननी हो या कोई अलग से स्पेसिफिक वीडियो जानना है तो आपको उसके लिए मुझे कमेंट करना होगा। एंड गाइज़ आप लोग मेरे प्रेगनेंसी के वीडियोस को काफ़ी ज़्यादा लाइक कर रहे हो कि मेरा फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर कैसा रहा, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे व्यूज़ भी आए हैं, कमेंट भी आए हैं। So thank you so much guys उसके लिए। एंड प्लीज़ ऐसे ही आप लोग मेरे इस वीडियो को भी सपोर्ट करिएगा ताकि मैं भी जो है यूट्यूब पे अच्छे अच्छे कंटेंट एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के ला सकूँ। एंड आपको थोड़ा भी मेरा वीडियो इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को लाइक कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एक देख सकते हो आप मैं कहाँ कहाँ से जो है मसाले ढूंढ ढूंढ के निकाल रही हूँ मैं। ये तेज़पत्ता तो देख सकते हो कि एक ही तेज़पत्ता मैंने डाला था, वैसे निकाला तो मैंने दो था बट मैंने डाला सिर्फ एक क्योंकि वो एक ही काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। एंड साइड बाय साइड में अपना प्लेटफॉर्म जो है ना वो भी क्लीन करते रखती, क्लीन करते चलती हूँ, क्योंकि मुझे ना प्लेटफॉर्म क्लीन रहता है ना तो और भी काम करने में अच्छा लगता है। एंड वो प्लेटफॉर्म फैला हुआ रहता है ना तो कुछ समझ में नहीं आता, कितना भी काम करते रहो ऐसा लगता है ख़त्म ही नहीं हो रहा है। सो, कुछ इस तरीके का मेरा ये व्लॉग है। आज मैं सोचती हूँ कि कुछ ना कुछ नया नया आप लोग के साथ शेयर करूँ एंड आप लोगों को भी मेरी वीडियो देख के बोर ना हो। सो गाइस I hope आप लोग को मेरे व्लॉग पसंद आ रहा है। अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मेरी रोटी बनकर तैयार हो गई है। मैं कुकर में ही सब्ज़ी भी बना लूँगी। सब्ज़ी बनाकर होने के बाद में फिर चावल भी मैं डाल दूँगी। एंड चावल कैसे ना आ, मैं खाती हूँ, मेरे हस्बैंड खाते हैं, भैया खाते हैं एंड पापा खाते हैं। पापा तो थोड़ा ही खाते हैं क्योंकि उनको शुगर है एंड मम्मी तो खाती नहीं क्योंकि उनको डॉक्टर ने मना किया हुआ है, उनको घुटने का दर्द वगैरह रहता है तो जिसकी वजह से चावल उनको मना है। बस अब मैं अच्छे से मसाले को भी भून लूँगी। एंड uh, मैंने काफ़ी ये सब्ज़ी जो है ना वो काफ़ी टाइम लेकर मैंने बनाया था एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। सो, गर्मी तो गाइज़ इतनी ज़्यादा पड़ रही है मुंबई में, ये देख सकते हो। तो मैंने ये पूरा बॉटल खाना बनाने तक मैंने मैंने पूरा ख़त्म कर दिया था एंड साइड बाय साइड मैं अपनी बेटी को भी देख रही हूँ। तो मैं किचन में जब भी जाती हूँ ना तो एक बॉटल में लेकर ही जाती हूँ एंड मैं सोचती हूँ कि वो पूरा बॉटल मैं ख़त्म कर लूँ। तो यहाँ पे आप लोग मैं किचन दिखा रही हूँ कि किस तरीके से फैला हुआ है।
और मैंने किचन को क्लीन करके अब मैं दोनों भाइयों को फ्रूट्स भी कट करके दे दे रही हूँ एंड साथ में मैं भी फ्रूट्स ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं कट कर रही हूँ मस्क मेलन एंड चीकू। चीकू तो ज़्यादा दिन हम रख नहीं सकते, वो अगले नेक्स्ट डे में वो ख़राब होना शुरू होते हैं। तो फिर मैंने यहाँ पे दोनों लोगों के लिए मैं कट करके दे दे रही हूँ। तो मैं जो भी इसका आ, आ, इसका स्किन होता है ना मस्क मेलन का वो पूरी तरीके से निकाल के देती हूँ कि डायरेक्टली उनको सिर्फ खाना हो कुछ फेंकने की ज़रूरत ना पड़े जो भी इसके सीड्स वगैरह सब कुछ निकाल के देती हूँ मैं। तो यही बस ऐसा कुछ दिन चल रहा है एंड इस समय हम लोग फ्रूट्स काफ़ी ज़्यादा ले रहे हैं इनटेक कर रहे हैं। एंड बस एंड फ्रूट्स खाना भी चाहिए जो कि हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। एंड यहाँ पे मैंने मेरा भी प्लेट लगा लिया है एंड साइड बाई साइड जो बचे कुछ काम है वो मैं कर रही हूँ। एंड ये जो वीडियो देख रहे हो ना ये मम्मी शॉप से आ गई हैं एंड वो मेरी बेटी के साथ खेल रही हैं। ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा मोमेंट होता है। सो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। एंड कोई भी सजेशंस है या कोई भी एडवाइस है आप लोग मुझे कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं ज़रूर आपकी कमेंट का रिप्लाई करूँगी। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।